नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं biharstory। आज की वीडियो वैसे लोगों के लिए एक सबक की तरह काम करेगा जो Goat Farming करना चाहते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कहीं से भी छोटी-मोटी जानकारी हासिल कर लेते हैं और शुरू हो जाते हैं Goat Farming में। तो दोस्तों, जब भी आप बकरी पालन की शुरुआत करें तो इससे पहले, करने से पहले आप ट्रेनिंग ज़रूर लें, जानकारी इसके विषय में ज़रूर लें। संपूर्ण जानकारी जब हो जाए तब इसमें हाथ डालें। और कोई ज़रूरी नहीं है कि 10, 20, 50, 100 बकरी से आप शुरू करें। जितना आपके पास संसाधन है उस हिसाब से आप देखें। जब तक पूरी जानकारी आपके पास नहीं है तब तक इस बिजनेस में आप हाथ न डालें। और इसी पर आधारित आज की वीडियो है। इससे पहले भी मैंने उमेश सर के विषय में वीडियो बनाई थी तो बहुत सारे कमेंट आए थे कि आपने तो बहुत बड़ी बात बोली कि सौ इनके संरक्षण में सौ से ऊपर Goat Farming चलता है और आपने एक का भी वीडियो नहीं बनाया। तो मैं आज खड़ा हूँ दानापुर से सटे लोदीपुर बाज़ार के से दो किलोमीटर अंदर बांक भतहेरी गांव में, जहां पर एक युवा हैं जो Goat Farming की शुरुआत किए हैं आज से लगभग तीन महीना पहले।
बांक भतेरी।
और शुरुआत करने से पहले इन्होंने प्रॉपर इसकी ट्रेनिंग ली है और साथ ही और साथ ही जो यहाँ का रख रखाव है, यहाँ का जो फार्म जो का निर्माण है, ये जो संरचना यहाँ का है, वो भी उमेश सर के देख रेख में ये तैयार किए हैं। और आज देख लीजिए, बिल्कुल ही कहीं से कोई लॉस नहीं हुआ है, कोई मोर्टलिटी नहीं हुई है। और लगभग तेरह से चौदह इनके पास बकरियां हैं, ज़्यादा से बकरी शुरू नहीं किए हैं। और मैं भी आपको बोल रहा हूं कि बहुत ज़्यादा लोग कहते हैं क्या कि हम पचास बकरी से सौ बकरी से शुरू करने जा रहे हैं। मत कीजिए, आप पहले पाँच या दस बकरी से शुरू कीजिए, अनुभव ले लीजिए, उसके बाद अपने एक्सटेंशन कीजिए। तो चलिए इनसे हम बात करते हैं कि कब आपके मन में आपका विचार आया कि नहीं हमको भी Goat Farming करना है, और कहाँ से ये ट्रेनिंग लिए थे और कैसे उमेश सर के पास ये पहुँचे। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर।
आपको भी सर स्वागत है।
तो क्या नाम हुआ, अपना पूरा परिचय दे दीजिए।
जी, मेरा नाम उमेश कुमार हुआ। मेरा दानापुर से तेरह किलोमीटर अंदर, लोधीपुर बाज़ार से दो किलोमीटर अंदर बांक भतेरी गांव पड़ता है। मैं वहीं का वासी हूँ, वहीं रहता हूँ और वहीं पे कारोबार शुरू किया है, यहीं पे भी।
ये बताइए उमेश जी कि आप तो बिजनेस करते हैं, आपका मिल भी है, किराना दुकान भी है, तब क्यों किए आप Goat Farming?
सर, हमें शुरू से ही था, दो हज़ार सत्रह से ही इच्छा किया कि हमने एक साइड बिजनेस और भी करना है, जो कि बिजनेस बढ़ाना है। और हमने शुरू किया, शुरू से जैसे पहले में सोचा कि पहले जानकारी तो ली कि गांव में बकरियां हैं तो मरता उरता नहीं है, लेकिन मरता है तो उसको आदमी कहता है कि फिर भी वो लोग पाल लेते हैं। तो हमने कुछ यूट्यूब पर भी देखा, लेकिन देखने के बाद भी हमें समझ में आया कि अरे ऐसा करने से कोई फ़ायदा नहीं है, और ऐसा करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ये लोग को तो देखते हैं कि मर ही जाता है और पालते हैं और चराने जाते हैं, तो हम तो उतना सक्षम नहीं थे सर कि पा चराने जाएं। और तो हमने सोचा कि चलिए कुछ दिन बीतने के बाद उमेश सर का जो था, उमेश सर का जो ट्रेनिंग शुरू हुआ था चौदह तारीख से शुरू हुआ था और तेरह तारीख को हम फ़ोन किए उमेश सर के पास, यूट्यूब पर देखे थे, छत पर जो ये था उसकी वजह से किया। तो करने के बाद हमें उनसे प्रेरणा मिली, वो बोले कि सर हम ए, बोले कि उमेश जी हम कल ही से, कल से तो ट्रेनिंग स्टार्ट है, आप आइए। तो हम उसी समय गए फतुहा, ट्रेनिंग लिए, पाँच दिन का ट्रेनिंग लिए। ट्रेनिंग लेने के बाद हमको बहुत समझ में आया कि बिना ट्रेनिंग का जो है बकरी पालन करना असंभव है।
बेवकूफ़ी है।
हाँ, एकदम बेवकूफ़ी है, क्योंकि देखिए बकरी में पूंजी लगता है सर। पूंजी है कि एक बकरी का दाम हो जाता है दस से पंद्रह हज़ार, बारह हज़ार, सोलह हज़ार, जैसा आप बकरी लीजिएगा। और बकरी ऐसा ही ले कि जो हम लोग के यहाँ एरिया में वो निकल जाए, चाहे जिस रूप में निकले, कटिंग में निकले, चाहे पूजा में निकले, चाहे फार्मिंग में निकले, जिस रूप में निकले, लेकिन हम वैसा ही कारोबार करेंगे या वैसा प्रोडक्ट हम बनाएंगे जो हमारा माल सेल हो जाए। हम बड़े बड़े बकरियाँ पाले और हम हमारे यहाँ बिक्री हो ही ना, तो उसको पालने से क्या फ़ायदा।
तो उमेश जी, कब आप शुरुआत किए थे Goat Farming का?
सर हम आठ छः को बकरी लाए थे, आठ छः को बकरी लाए थे तो उमेश सर के साथ हम गए थे, उमेश सर से ट्रेनिंग लिए, लिए थे, ट्रेनिंग उमेश सर कुशवाहा सर से। तो ट्रेनिंग लेने के बाद हमें पता चला कि बकरी पालन में इतना संघर्ष क्यों है और क्यों इतना आदमी जो बिहार में है फेल हो जा रहे हैं बकरी पालन में। इतने बड़े बड़े पूंजी लगाए हुए हैं, इन्वेस्ट किए हुए हैं, वो भी फेल हो जा रहे हैं। तो हम सोचे कि हम मेरे पास तो उतना पूंजी है नहीं, तो ट्रेनिंग का सहारा तो हम सर से ट्रेनिंग लिए। ट्रेनिंग सर बहुत संपूर्ण रूप से देते हैं और देने के बाद जब भी फ़ोन कीजिए या कॉल कीजिए, उनसे संपर्क कीजिए और कोई चीज़ कमी होता है या कोई चीज़ का दिक्कत होता है या बीमारी है अगर आपको समझ में नहीं आता है तो उनसे सलाह लीजिए और उनके द्वारा कार्य कीजिए, सही रहेगा।
अभी तक लगभग तीन से चार महीना आपको हो गया, कोई परेशानी आई?
जी, परेशानी आई थी सर, परेशानी आई थी, लेकिन हम ट्रेनिंग लिए हुए हैं इसलिए उस परेशानी को हम टालते आए हैं और अभी तक टालते रहे हैं। और ऐसे देख लिया जाए मेरा बकरिया भी किस तरह से, जिस तरह से लाए हैं उसे मान के चलिए कि अगर उन्नीस अगर हम लाए होंगे तो बीस ज़रूर है मेरे पास बकरियाँ, जो सभी सुरक्षित है, देख लीजिए।
जी जी बिल्कुल। अभी जो तेरह बकरियां आपके पास है तो इसमें से कितने प्रेग्नेंट हैं?
तेरह में छः प्रेग्नेंट है, एक बच्चा भी दिया है मेरे यहाँ, जो भी आप देख सकते हैं, बरबरी की है और मिक्स ब्रीड है, तीन ठो मिक्स है, बाकी सब बरबरी है।
अब तो लगभग छः महीने के बाद एक्सटेंशन करने की ज़रूरत आपको पड़ जाएगी, क्योंकि अभी तेरह है और छः महीने के बाद कम से कम तो आपका आपके बारे में न भी होगा तो पच्चीस से तीस बकरियां होनी चाहिए, आराम से हो जाएगी।
हाँ, आराम से छः छः महीना में सर आराम से हो जाएगा।
तो इतने से छोटे जगह में तो होगी नहीं।
सभी बच्चे देगी। हाँ, सभी बच्चे देगी तो होना ही, बारह तेरह है अभी, मान लीजिए कि सही अगर बच्चे देती है तो सात आठ तो और बढ़ेगा ही।
जी जी।
हाँ, तो बीस बाईस बकरियाँ हो जाएगी। जी।
तो इतना छोटा सा जगह में तो होगा नहीं, तो एक्सटेंशन करने की ज़रूरत पड़ेगी आपको।
जी, स्टेशन करने की ज़रूरत पड़ेगा, जगह की ज़रूरत पड़ेगा तो मेरे पास अभी छत बहुत सारा खाली है, अभी चार छत खाली है सर।
अच्छा।
चारों छत पे हम इसको अभी जुगाड़ लगाएंगे, अभी फील्ड में हम नहीं जाएंगे क्योंकि हम आदमी हैं अकेले, और हम अकेले हैं इसलिए सोचते हैं कि घर पे रहें और सुरक्षित रहें और सभी को ट्रीटमेंट करते रहें, देखते रहें, कोई दिक्कत ना हो।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर।
जी।
आपको भी इससे बहुत कुछ आप सीख सकते हैं उमेश सर से कि एक तो ये अकेले हैं, बिजनेसमैन है, दो तरह का दुकान इनका है, ये तो एक नीचे इस छत के ठीक नीचे इनका मिल है और दूसरा इनका किराना दुकान है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
फिर भी ये एज ए पार्ट टाइम ये बकरी पालन करते हैं और सही तरीके से फ़िलहाल कर रहे हैं और अगले तीन से चार महीना में एकदम एक्सटेंशन करने की इनकी ज़रूरत पड़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जिस जगह पर यहाँ पर भी फ़िलहाल ये इनका जो बकरी रखे हुए हैं इसमें पॉसिबल नहीं है कि आगे जो भी संख्या इसमें बढ़ेगी वो यहाँ पर आप पाल सकेंगे। तो सही बात है, अगर आप सही तरीके से कीजिएगा तो कैंसर की तरह ये बकरी भी बढ़ती है, हर छः महीने में बच्चा देगी और जो बच्चे भी हैं वो भी अगले छः महीने में प्रोडक्शन देना शुरू करेगी। तो इस तरह से अगर बीस बकरी भी आप रख लेते हैं, दस बकरी भी अगर आप रख लेते हैं, तो साल के अंत होते होते पच्चीस, तीस, पैंतीस बकरी आपके फार्म में होगी ही होगी।
जी निश्चित है सर, होना ही है। लेकिन जो भी भाई है बंधु हैं, जो भी भाई बंधु हैं सर, हम ये सलाह देना चाहेंगे कि ये अगर व्यवसाय, ये बहुत अच्छा व्यवसाय है सर, अगर ये व्यवसाय करना चाहते हैं तो बिना ट्रेनिंग का ना करें, ट्रेनिंग लें और ट्रेनिंग ऐसे टीचर से लें जो प्रशिक्षण हो, प्रैक्टिकल में हो, क्योंकि यहाँ पे सर प्रैक्टिकल ही काम करता है, किताबी भाषा नहीं काम करता है।
आप इधर आ जाइए। जी
यहाँ प्रैक्टिकल इसलिए काम करता है कि मेरा एक बच्चा हुआ था, अगर हम ट्रेनिंग नहीं लिए रहते सही माने सही टीचर से, तो हमें आज बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता, इतना सामना करना पड़ता कि वो बच्चा हमको खोना ही पड़ता सर, जो कि मेरे बारे में पहला बच्चा जन्म दी है, अगर हम उसको खो देते हैं तो मेरा बल टूटना शुरू हो जाता है।
जी जी।
इसलिए हम उमेश सर कुशवाहा से ट्रेनिंग लिए हैं और हम सभी व्यक्ति को कहेंगे कि अगर आप ये व्यवसाय करना चाहते हैं तो उमेश कुमार कुशवाहा सर से ट्रेनिंग ले। बहुत ही ज़िद्दी और बहुत ही प्रैक्टिकली आदमी वो है, जो भी आपको सिखाएंगे सही सिखाएंगे, गलत नहीं सिखाएंगे। अगर गलत सिखाएंगे तो उनको आप मुंह पर बोल सकते हैं, उनको कोई परेशानी नहीं। और ऐसा तो है कि आपको बोलने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि वही उमेश सर ही आपको बताएंगे कि किस तरह से आपको क्या करना है, या आपके बारे में क्या कमी है, या आपके बकरियां हैं तो किस स्थिति में है। तो अगर आप ट्रेनिंग नहीं लेंगे तो मेरा बकरी किस स्थिति में है हम उसको कैसे भाप पाएंगे, नहीं भाप पाएंगे। अगर ट्रेनिंग लेंगे तो मेरा बकरी किस स्थिति में है हम उसको भाप लेंगे। अगर मेरा बकरी कम खा रही है तो उसके लिए भी दवा है, मेरा बकरी है कि अगर चलने में लंगड़ा रही है उसकी भी दवा है। और बहुत सारी बातें हैं, सर्दी खांसी बुखार ये सब तो होते ही रहता है। अगर इस सब के बारे में हमें जानकारी ट्रीटमेंट अगर सही नहीं हो, जैसे है दवा पिलाना है, किस अवस्था में दवा पिलाना है, किस रूप से पिलाना है, किस सावधानी से पिलाना है, सुई देना है तो किस सावधानी से सुई देना है, कौन सुई कहाँ देना है, कैसे देना है। अगर हम बिना ट्रेनिंग के करते हैं, ये बिजनेस तो बहुत करने में आसान है, पूंजी इन्वेस्ट करने में बहुत आसान है। अगर आपके पास पूंजी है तो इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद आप औंधे मुँह गिरिएगा।
वहाँ पे आपको कोई रोकने वाला नहीं, ऊपर वाला भी नहीं रोक सकते हैं। क्यों नहीं रोक सकते हैं कि क्योंकि आपका ऊपर वाला का जो पूजा करते हैं उसका भी प्रावधान है कि किस रूप में पूजा करते हैं या किस ढंग से पूजा करते हैं, वो आप सोच सकते हैं। तो अगर हम इस बिजनेस को शुरुआत करते हैं तो हमें ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है। भाइयों बंधु, हमें आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप जब भी ये कार्य करें, ट्रेनिंग पूर्व लेके ही कार्य करें। अगर ट्रेनिंग के बीच में, अगर ये ट्रेनिंग लेने के बाद अगर आपको कोई कमी आता है तो जिन जो टीचर्स आप ट्रेनिंग लिए हैं उनसे आप संपर्क बनाए ज़रूर रखिए, क्योंकि आने वाले भविष्य में वही आपको काम करेंगे, टीचर ही। तो हमारी, हमको कहने का ये मतलब है कि जब भी आप ये कारोबार शुरू करें, बिना ट्रेनिंग का कारोबार शुरू नहीं करें। और ट्रेनिंग ऐसे टीचर से ले जो कि आपके जानकारी में हो, सही हो, वो सही ट्रेनिंग दें। एक दो दिन का ट्रेनिंग नहीं ले सर, चाहे कोई भी हो, आप फंस जाइएगा। नहीं तो अगर आपकी इच्छा है, आपकी पैसा आप कहीं से भी ले सकते हैं, लेकिन हमको जो आज तक अभी तक जो हेल्प मिला है हमको, उसी का हम अभी गान गा रहे हैं। ये नहीं कि हमको घूस दिए हैं कि हमारे बारे में कहिएगा बोलिएगा, ये नहीं। हमारे पास बकरियां हैं, उनके सहारे हम उन्हीं से लिए हैं जो कि हमको दिलाए हैं बकरियां, जो कि सभी गाभिन हैं, एक दो छोड़ के सभी गाभिन हैं। एक बच्चा भी दी है, वो भी आप देख सकते हैं, बहुत सुरक्षित है, बहुत मस्त है, देख सकते हैं। और ऐसे अभी जो भी सर हैं कारोबार करें, ये धंधा करें, बिना ट्रेनिंग का नहीं करें। हमारे अनुसार तो आप उमेश सर से ही ट्रेनिंग लें, बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि वो हर आदमी के साथ घुल मिल जाते हैं और उनको सही से जानकारी देते हैं।
ट्रेनिंग तो आपने तीन महीना पहले लिया है, तो ट्रेनिंग के बाद अभी तक वहाँ से सपोर्ट मिलता है कि नहीं?
जी। वहीं के सपोर्ट से तो सर हम अभी खड़ा है यहाँ पे। जी, हमको तो ट्रेनिंग मिला, ठीक है, ट्रेनिंग मिला, प्रैक्टिकली भी मिला, लेकिन ट्रेनिंग प्रैक्टिकली ये चीज़ जब आप उस धंधा को शुरू कीजिएगा सर, तभी आपको पता चलेगा कि हम प्रैक्टिकली में कैसे उतर दिए। एक दिन के प्रैक्टिकली है ठीक है, पाँच दिन का ट्रेनिंग ठीक है, पाँच दिन या एक दिन दो दिन की जो ट्रेनिंग देते हैं तो, तो गड्ढा में डाल देते हैं सर, किसी को भी वो पूंजी इन्वेस्ट करा के आपको गड्ढा में गिरा देंगे। तो हमको ट्रेनिंग लेना है, ज़रूरी लेना है। और हमें ये जानकारी मिला था कि बिना ट्रेनिंग का ये धंधा जो है गड्ढे में गिरने, मुंह औंधे गिरने के बराबर है।
बिल्कुल साधारण नहीं ना है। अगर एक आपको मुर्गी मर जाती है तो सौ या दो सौ रुपये का आपको नुकसान होता है, लेकिन अगर एक बकरी मर जाती है तो दोस्त दस से बारह हज़ार का आपका नुकसान होगा।
जी। जी जी एकदम।
और बकरी फार्म की बात छोड़ दीजिए, किसी भी बिजनेस की जब शुरुआत आप करें तो बिना ट्रेनिंग की, बिना उसकी जान, विशेष जानकारी की आप शुरू नहीं करें, नहीं तो नुकसान तय है, किसी हालत में नुकसान तय है और इसके जिम्मेवार भी आप होते हैं।
जी।
क्योंकि बिजनेस कोई भी ख़राब नहीं होता है, करने वाले की सोच खराब होती है, करने वाले का तरीका ख़राब होता है। ये बात बार बार मैं अपने वीडियो में बोलता भी हूँ। तो छोटे ब्रीड से शुरुआत करें, जैसे बिहार के लिए सबसे उपयुक्त है बरबरी, ब्लैक बंगाल, या तो ब्लैक बंगाल और बरबरी का मिक्स जो ब्रीड होगा उसी से आप शुरुआत करें, परफेक्ट रहेगा। तो जानकारी आज की कैसी है लगी आपको दोस्त, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस तरह के अपडेट और भी आगे आते रहेंगे, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल वाला जो आइकन है उसको ज़रूर दबाइएगा। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।